What's up guys, welcome back to another reaction video. World affairs channel से प्रशांत भाई की आवाज़ में आप लोग को जो news reporting हमेशा होती है बहुत बड़े तरीके से बताते हैं।
हम्म।
तो आज जो वीडियो का टॉपिक है वो है two Indians by vir das, जो stand up comedy करते हैं। तो कंट्रोवर्सी हुई है कुछ, तो उसके बारे में प्रशांत भाई बहुत अच्छे डिटेल में बताएंगे जो कुछ भी बात होती है, क्योंकि ये एक्सप्लेन बहुत अच्छे से करते हैं।
हम्म। मुझे भी पता नहीं है, ये कल स्ट्रीम पे ही बताया उन्होंने।
तो काफ़ी लोग बोल रहे थे, तो हमने कहा कि भाई सीधा वीडियो ही देख लेते हैं। Original video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और बाकी आप लोग क्या पर्सपेक्टिव रखते हैं उसमें जरूर शेयर करना। बाकी वीडियो देख के बहुत कुछ पता लग जाएगा हमें भी। तो रेडी, 1 2 3 गो।
हम्म।
नमस्कार, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं two Indias controversy के बारे में।
Two Indias,
ये controversy क्या है? vir das नाम के जो कॉमेडियन हैं, इन्होंने यूएसए की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी में जाकर रिसेंटली क्या कह दिया, जिसको लेकर आज के समय बीजेपी, कांग्रेस सब लोग ही इन पर गुस्सा हैं। देखो, पहली बात तो यहाँ पर यह जान लो vir das है कौन। vir das एक कॉमेडियन है, इंडियन कॉमेडियन है।
हम्म।
इससे पहले कुछ मूवीज़ में भी काम कर चुके हैं, कुछ छोटे रोल्स इन्होंने किए हैं।
हम्म, हम्म,
इनका एक चैनल भी है यूट्यूब पर, 2013 में ओपन किया था, करीब 6,25,000 के आसपास सब्सक्राइबर है। तो आप मतलब इतने बड़े कोई कॉमेडियन नहीं है। ये शोज करते हैं ज़्यादातर इंग्लिश लैंग्वेज में, मुंबई में, दिल्ली में, और कभी-कभी फॉरेन टूर भी करते हैं।
हाँ
अब यूएस के एक फॉरेन टूर के दौरान इन्होंने अपने शो के दौरान ये कह दिया कि मैं उस india से आता हूँ जहाँ पर दिन में हम औरतों को पूजते हैं देवियों की तरह और रात में हम गैंग रेप करते हैं औरतों का। अब जिस तरीके से ये बात करी गई है ना कि हम करते हैं, ऑलमोस्ट एज if कि पूरी कंट्री में ही एक
हम बोल दिया ना,
पूरी कंट्री, हाँ।
कल्चर है, एक मतलब एक एपिडेमिक टाइप का है। इसको लेकर कई लोगों ने यहाँ पर आपत्ति जताई है कि कुछ एक जो पूरी बड़ी पॉपुलेशन में, इतनी बड़ी कंट्री में एक ह्यूज पॉपुलेशन है, उसमें से कुछ 0.10% के आसपास जो कोई लोग हैं जो ये अपराध करते हैं, उनकी गलती को लेकर क्या पूरी कंट्री को पेंट करना ठीक है?
हम्म।
और इसलिए बीजेपी के जो स्पोक्समैन है यहाँ पर आदित्य झा, इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि कंप्लेंट करेंगे इनके अगेंस्ट और कई एफआईआर इनके अगेंस्ट दर्ज हो भी चुकी है ऑल ओवर india कि इन्होंने india की इमेज को डिस्ट्रॉय किया है अब्रॉड।
सोशल मीडिया
और ना सिर्फ बीजेपी, एक्चुअली कांग्रेस के भी जो स्पोक्समैन है अभिषेक सिंघवी, इन्होंने पुलिस कंप्लेंट तो नहीं करी, इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि देखो, आप अगर जब जनरलाइज करते हो, आप कहते हो कि कुछ लोगों ने अगर कोई
जनरलाइज वाला वर्ड हो गया
हम्म।
खराब काम किया है उसको लेकर एक पूरी आबादी को आप अगर पेंट कर देते
ना,
पूरा।
हो, और वो लोग जिन्होंने वेस्टर्न कंट्रीज में, यूएसए में, यूरोप में एक टाइम पर india की एक इमेज बना दी थी कि तो स्नेक चार्मर्स का देश है, ये सपेरों का
हम्म। हाँ हाँ।
एक टाइम पे क्या
देश है, वो लोग आज भी जिंदा हैं। यहाँ पे आप देखोगे कांग्रेस के स्पोक्समैन ने कहा है, the people who painted India in front of the West as a nation of saperas and luteras during the colonial rule
hmm.
colonial rule
have not ceased to exist.
hmm.
क्योंकि यहाँ पे आपको एक बात समझनी होगी कि vir das की जो आज के समय आलोचना हो रही है दोनों साइड से, जब बीजेपी कांग्रेस दोनों आपकी
हम्म।
दोनों,
आलोचना कर रहे हो तो आपको एक बार बैठ के सोचना चाहिए कि मैंने कुछ उल्टा सीधा तो नहीं बोल दिया।
हाँ
हम्म।
तो लिटरली यहाँ पर यही हुआ है। और देखो यहाँ पे इशू सिंपली यही है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा चिंता है इस इशू की, जो बिल्कुल रेप्स का जो इशू है india में, बहुत सेंसिटिव इशू है, इसके बारे में डिस्कशन होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, मगर आप india में बैठ के करो ना ये बातचीत, और बातचीत भी ऐसे करो कि सिचुएशन हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं।
हम्म। इंटरनेशनल लेवल, हाँ, एक इमेज चली जाती।
इम्प्रूव कैसे
सरकार ने ऑलरेडी जो स्टेप्स ले लिए हैं, इसके अलावा भी हम क्या स्टेप ले सकते हैं वुमेन सिक्योरिटी के लिए, और क्या हम
हम्म।
हाँ।
हम्म।
स्टेप्स उठा सकते हैं। मगर vir das ने यहाँ पर यह बात नहीं करी। vir das सीधा गए यूएसए में, और यूएसए में अमेरिकन क्राउड के सामने कहते हैं कि india में तो यहाँ पे बस रात को गैंग रेप करते हैं। ना आप अगर सोच कर देखें, क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि कल को अमेरिका का कोई कॉमेडियन या फिर इनका कोई भी एक फेमस पर्सनैलिटी india में आके शो करे और ऐसे ही बोले कि अमेरिका में तो बस आ, स्कूल शूटिंग होती है।
हाँ।
अमेरिका में आपको पता होगा कि स्कूल शूटिंग एक बहुत ही बड़ा इशू है। उसके अलावा रेसिज्म एक बहुत ही बड़ा इशू है।
हाँ रेसिज्म
रिसेंटली हमने देखा कि रेसिज्म को लेकर कितने प्रोटेस्ट हुए हैं यूएसए में।
हम्म।
तो क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि उनका कोई कॉमेडियन आकर ऐसी बातों पर, ऐसी सेंसिटिव इश्यूज पर india में बात करेगा?
हाँ तो फिर इशू बन जाता है।
ऑब्वियसली नहीं करेगा।
वहाँ वो बेशक बोलता हो लेकिन वो बाहर जाके नहीं बोलेगा।
india में आएगा तो हमारा मजाक उड़ाएगा वो, हमारी एक्सेंट कैसी है, हम किस तरीके से बॉलीवुड मूवीज़ में नाचते रहते हैं, वो उसका यूजुअली आप देखोगे कॉमेडी के जो उनके जोक्स होते हैं अबाउट india, इसी बारे में होते हैं।
हाँ।
यहाँ पे इसलिए लोग काफ़ी हद तक सर खुजा रहे हैं कि वॉशिंगटन डीसी में जाकर india के बारे में ये सब कहकर कि india में गैंग रेप होते हैं, ये कौन सी आप कॉमेडी कर रहे हो, कौन सी आप यहाँ पे अवेयरनेस जगा रहे हो।
हाँ। हाँ ये कॉमेडी वाला सीन नहीं था कोई।
आपने सिंपली यही किया है कि जो अमेरिका में जो लोग वहाँ पे मौजूद थे उनके दिमाग में एक स्टीरियोटाइप डाल दिया है कि हाँ
एक इमेज
हम्म।
बिल्कुल india तो बहुत अनसेफ है। और ये देखिए स्टीरियोटाइप india के बारे में इतना स्ट्रांग हो चुका है कि इंडियंस बहुत ही बड़े स्केल पर आज के समय रेसिज्म फेस कर रहे हैं बाहर।
हम्म।
मैं अपना आपको बताता हूँ कि मेरे कई दोस्त हैं जो आज के समय यूएस में पढ़ रहे हैं या फिर आयरलैंड में पढ़ रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं वहाँ पर। उन्होंने मुझे खुद बताया है कि लिटरली काफ़ी बार वहाँ के जो नेटिव्स होते हैं वो उनसे ओपनली पूछ लेते हैं कि क्या india इतना अनसेफ है वुमेन के लिए, क्या india में पैदा होना शराब है। लिटरली ऐसे उनसे सवाल पूछे गए। और खैर मैं तो छोटा आदमी हूँ इस बारे में, आ, कई सेलिब्रिटीज़ बात कर चुकी हैं।
सही
फॉर एग्जाम्पल प्रियंका चोपड़ा ने यह बताया था, प्रियंका चोपड़ा ऑब्वियसली आज के समय एक बहुत बड़ी स्टार है इवन इन यूएसए। इन्होंने ये बताया कि इन, इनको एक बार रेसिस्ट कमेंट्स फेस करनी पड़ी यूएसए में, जब इनको कहा गया कि जाओ अपने देश वापस जाओ एंड गेट गैंग रेप्ड, क्योंकि india की इमेज ऐसी बन गई है कि यहाँ पे तो गैंग रेप ही होते हैं।
हाँ।
तो अगेन ये चीज़ आज के समय जो इंडियंस बाहर रहते हैं, जो हो के आते हैं, वो फेस कर रहे हैं। और टू बी ऑनेस्ट हम लोगों ने ये जो इमेज है खुद ही अपनी बनाई है।
हम्म।
बहुत से इंडियंस ने बार बार इसी चीज़ पर बातचीत करके, फिर मैं ये भी कहूँगा कि कुछ जो फॉरेन मीडिया है उन्होंने भी ऐसी रिपोर्ट करी है कि india में एक केस होता है तो उसको बड़े स्केल पर हाईलाइट करके दिखाते हैं।
होल्ड। हम्म।
और उस वजह से मैं ये कहूँगा कि हमारी जो टूरिज्म की इंडस्ट्री है इसको मैसिव लॉस हुआ है।
हम्म।
जो बहुत सारी
हम्म।
मैसिव लॉस हुआ।
फीमेल टूरिस्ट हैं वो एक बार को india को अवॉइड करती हैं।
होगा ही हाँ।
और इसका एक रीज़न ये भी है कि बीच में कई अजीबो-गरीब रिपोर्ट भी पब्लिश हुई हैं जहाँ पर यह भी
हाँ।
हम्म।
तो
हम्म।
लिखा गया कि india मोस्ट अनसेफ कंट्री है for women in the world.
मीडिया कुछ ज़्यादा वैसे कर देता है।
आपको याद होगा इस पर एक रिपोर्ट आई थी 2018 में। ये रिपोर्ट थी यहाँ पर थॉमसन रूटर्स फाउंडेशन की।
2018 में।
इन्होंने यहाँ पर यह कह दिया था कि india दुनिया की सबसे अनसेफ कंट्री है फॉर वुमेन, मगर रैंक थ्री पे यूएसए है।
अब इस इशू को लेकर अमेरिकन भड़क गए। यहाँ पे उनको पता है कि उनकी कंट्री की इमेज का सवाल है, आपस में डेमोक्रेट रिपब्लिकन खूब लड़ते होंगे पावर के लिए, मगर जब कंट्री की इमेज की बात आती है
हम्म। तो फिर एक
कंट्री की इमेज की बात है।
तब सब इकट्ठा हो जाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जब वो अमेरिका से बाहर जाएंगे तब वो डेमोक्रेट रिपब्लिकन नहीं रहेंगे, तब वो अमेरिकन रहेंगे।
हाँ।
तो अपनी इमेज की इनको काफ़ी हद तक केयर है। अमेरिकन्स ने उसी वक्त, यहाँ पे आप देख पाओगे, ऐसी आलोचना करी थी इस रिपोर्ट की कि बोगस स्टडी अलर्ट है ये। ये रिपोर्ट कहती है कि US third worst country in the world for sexual violence, और यूएसए को ये लोग एक्चुअली पाकिस्तान और कॉन्गो से भी बदतर बताते हैं। तो बीच में ऐसी रिपोर्ट्स पब्लिश हुई हैं बहुत सारी, जिसमें सीधा हेडलाइन ये बनती है कि india वर्स्ट कंट्री है फॉर वुमेन, और ये बात इंटरनेशनली कई लोगों के दिमाग में छापी जा चुकी है। और इस वजह से india जो परसेप्शन की जंग है ना, वो हार चुका है। जिन कंट्रीज का यहाँ पर ऑब्जेक्टिव था कि india की इमेज डिस्ट्रॉय कर दो, यहाँ पे एक इमेज पेंट कर दो कि बस यहाँ पर तो रेप की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, दुनिया में रेप होते हैं ना यहीं पे ही होते हैं, तो वो कंट्रीज जीत चुकी हैं।
फॉल्स न्यूज़ भी जाते हैं।
जो फोर्थ जनरेशन वॉरफेयर थी आप कह लीजिए, इस पर्टिकुलर एरिया में हम बुरी तरीके से हार चुके हैं। अब लोगों को देखो फ्रस्ट्रेशन यही है कि अब vir das को ये बात बार बार रिपीट करके यूएसए में क्या मिल रहा है, कौन सा ये चुटकुला इससे बन जाता है, और ये बार बार रिपीट करने से वो, वो भी यूएसए में, इससे आप अकॉम्प्लिश क्या कर लोगे?
यूएसए
अगर मान लो आपके घर में आपने बिजली का बिल पे नहीं किया, बिजली काट दी गई, तो आप क्या करेंगे? क्या आप घर में बैठ के घर वालों के साथ बैठ के बात करेंगे कि चलो पैसे सेव करते हैं, बिजली का बिल अगली बार पे करेंगे, या फिर आप सीधा घर के बाहर जाओगे, दूसरे मोहल्ले को बताओगे कि हमारे यहाँ तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती, हम तो बिना बिजली के जीते हैं। तो अगेन ये इसके बारे में
हम्म।
फ़र्क होता है ना दोनों तरीके से।
कहीं ना कहीं हमको सोचना होगा और इस पर एक हेल्दी डिस्कशन करनी होगी, नहीं तो लॉन्ग रन में लॉस हम सबका ही है। और याद रखिएगा, राइट विंग लेफ्ट विंग वगैरह वो सब india में होता होगा, india से बाहर आप अगर देखोगे दुनिया हमको जो देखती है वो right wing Indian left wing Indian नहीं देखेगी, वो सिर्फ इंडियन ही देखेगी।
हाँ।
और यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि इस सब का मतलब ये कहीं से भी नहीं है कि जो वुमेन सेफ्टी का इशू है वो डिस्कस नहीं करना चाहिए।
हम्म। हाँ।
india में बिल्कुल वुमेन सेफ्टी का इशू बना हुआ है। फॉर एग्जांपल 2021-22 की जो women peace and security index की आप रिपोर्ट पढ़ेंगे, जो पब्लिश करता है George Town Institute for Women Peace and Security, वहाँ पर india की जो लेटेस्ट रैंक है ये 148 है।
हाँ।
हालांकि मैं फिर भी कहूँगा पाकिस्तान की रैंक 167 है, ये बहुत ज़्यादा नीचे india से। बांग्लादेश की यहाँ पर रैंक है 152। फिर भी आप देखोगे पाकिस्तान बांग्लादेश से ना ऐसे लोग नहीं निकलेंगे कि खुद की इतनी बुराई वगैरह करेंगे, वो एक बार को फिर भी अपनी
नहीं।
हाँ।
जो इज्जत है ढकना जानते हैं। पर india की रैंक अभी भी काफ़ी ख़राब है, हमारे यहाँ बिल्कुल हमें इम्प्रूवमेंट करनी होगी।
हम्म।
All together law and order situation India में जो है इसको हमको इम्प्रूव करना होगा, पुलिस रिफॉर्म्स लाने होंगे, ओवरऑल सोसाइटी को ऐसे ट्रांसफॉर्म करना होगा ताकि वुमेन और ज़रा सेफ फील करे।
फुल रिफंड सेफ फील करें।
मगर ये करने का रास्ता यही है कि india में बैठकर हम एक प्रॉपर इस पर डिस्कशन करें,
डिस्कशन में
लेकिन
ना कि ये
ना कि
india में
इशू
बाहर दूसरे।
बाहर इंटरनेशनल उस पर।
इंटरनेशनलाइज करके हम बस रेसिज्म को इनवाइट करें। तो इस पर्टिकुलर इशू को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, लिखिएगा इसके बारे में comment सेक्शन में। मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन, I am sure हम सब जानना चाहेंगे। So please share your opinion in the comment section below.
बिल्कुल।
और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड।
बात बिल्कुल सही करी, बहुत सही बात जिस तरीके से बताया ना।
पता है क्या, पहले बात तो मुझे लगता है, देख मैं सही बताऊँ, मुझे इतना पता नहीं था vir das के बारे में। मैंने लोगों से सुना है कि कॉमेडियन है, ठीक है, तो वहाँ पे भी शो के लिए गए होंगे, कॉमेडी शो के लिए गए हैं ना।
हाँ हाँ।
प्लस जो एक वर्ड है रेप, ठीक है, रेप ऐसा वर्ड है कि एक कॉमेडी और एक रेप ये कहीं भी आपस में नहीं।
ये बहुत सेंसिटिव और बहुत बड़ा वर्ड है कि बहुत
अगर आप एक कॉमेडियन कॉमेडियन नहीं नॉर्मल भी हो तो ये टॉपिक ही नहीं है कि आप ऐसा देखो, आप रेप वर्ड को किसी भी तरह के जोक में वो नहीं कर सकते, किसी भी उसमें की मे भी आपको लगा होगा कि आपने बहुत बड़ा जोक क्रैक कर दिया, बात वो ये नहीं है, चाहे आप वो यूएस में करो चाहे कहीं, चाहे वो आप india में ही करो, लेकिन ये एक इतना सेंसिटिव वर्ड है, इतना ज़्यादा है कि इसको एज अ जोक आप ले ही नहीं सकते हो।
आपस में नहीं कर सकते, बहुत ही हैवी बैगेज होता है इसके साथ। हाँ। ये सेंसिटिव वर्ड होता है।
और बात दूसरी है कि कुछ तो होगा ऐसा कि मतलब चीज़ गलत है, क्यों?
हाँ।
क्योंकि देख उधर दिखाया था ना, देखो हम तो वैसे ही इतना पॉलिटिक्स से वो नहीं, लेकिन दोनों जो पार्टीज हैं उनको ये चीज़ लगी कि भाई इंटरनेशनल लेवल पे आप ये चीज़ बोल रहे हो।
हाँ, मुझे कहीं ना कहीं देखो अ, क्या बोलते हैं हम, ये चीज़ है जो हुआ वो गलत हुआ, और प्लस मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक्सट्रीम बुली मत करो बस vir das को भी, किसी को भी।
हम्म। हाँ।
अ, अगर वो हुआ, कई बार क्या होता है जब आप कॉमेडी कर रहे हो तो एक लाइन क्रॉस वाला थोड़ा सा होता है, वो कई बार फ्लो फ्लो में आदमी कर देता है, तो यही चीज़ है कि हमें बस थोड़ा सा क्रॉस चेक करना चाहिए।
हाँ। हाँ, बोल देता है, बोल देता है, यही चीज। और हम और हम किस लिए कहते हैं, जे हम जो बहुत सारे कॉमेडियन हैं, ठीक है, हम उनको अप्रिशिएट किस लिए करते हैं कि एक लिमिट में रह के लोगों को हंसाना, ठीक है।
हाँ। हाँ। वो कई बार वो लाइन क्रॉस हो जाती है और उस टाइम पे मूवमेंट पता नहीं लगता इंसान को, और फिर बाद में रियलाइज होता है।
हाँ, लेकिन बाद में रियलाइज होता है।
यही चीज़ मैं कहता हूँ वो आ, आ, यही चीज़ हमें क्या बोलते हैं बैठ के हर एक चीज़ ये समझनी चाहिए कि हमें india में डिस्कशन करना चाहिए इन टॉपिक्स को लेके, रिफॉर्म जैसे पुलिस रिफॉर्म जो प्रशांत भाई ने बताया कि हर एक चीज़ किस तरीके से रिफॉर्म्स हमें करने चाहिए सोसाइटी में हर एक चीज़, ताकि वुमेन और सेफ फील करें, क्योंकि काफ़ी india की इमेज डैम्पर होती है इन चीज़ों से, बाहर भी लोग अगर इस तरीके से डिस्कस करते हैं।
हम्म। हाँ, बहुत सारी चीजें हैं। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, और पता है होता है क्या है, नॉर्मली एक चीज़ बताती हूँ कि अगर आप एक नॉर्मल बंदा है, ठीक है, चलो बहुत से नॉर्मल जो बंदे हैं डे टू डे लाइफ में अपने india को लेके बहुत सारी चीज़ें बोलेंगे, अरे यहाँ तो वुमेन अनसेफ है, यहाँ तो ये होता है, यहाँ तो ऐसे लड़कियों को रात में बाहर नहीं निकलना चाहिए, ऐसे वो बोलेंगे। लेकिन एक मतलब जो रिनोन बंदा है, ठीक है, एक जो नोन फेस है, वो जाके किसी इंटरनेशनल लेवल पे, समझ रहे हैं, अगर ये वर्ड बोल दे ना तो एंड श्योरली ये है कि वो खाली यूएस में तो पता नहीं होगा, पूरे india मतलब हर जगह पूरे वर्ल्ड में न्यूज़ बहुत जल्दी फैलेगी, क्योंकि india इतना छोटा देश नहीं है एक तो।
हाँ। हम्म। क्यों? हाँ। हर जगह। तो ये चीज़ है, वो एक स्टेज पे है ना, वो उस सेलिब्रिटी वाला बैगेज कैरी करते हुए जाते हैं।
हाँ, और दूसरा हम जो वर्ड यूज़ कर दिया, चलो हम मतलब यहाँ पे लोगों को ज़्यादा वो इस चीज़ का लगा है कि सबको इंक्लूड कर दिया उसने कि हम जहाँ पे हम लोग ये करते हैं, लेकिन हम लोग में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, देश के पीएम भी हम में ही आते हैं।
सबको हम हम प्लस ये वर्ड, प्लस ये जो वर्ड है रेप वाला, ये थोड़ा कॉमेडी से अलग है, कॉमेडी से हटके होना चाहिए, कॉमेडी में इन्वॉल्व नहीं कर सकते उस चीज़ को।
अब वही वही हाँ। हम्म। अगर वो ये भी बोलते, देख गलत वो तब भी था कि मैं एक ऐसे देश से आता हूँ जहाँ दिन में होता है और रात में होता है, वो चीज़ भी गलत है।
बाकी मुझे एक चीज़ है कि अब देखो भाई, आ, कुछ भी हो, हम कई बार क्या करते हैं, हम किसी के पीछे बहुत हाथ धो के पड़ जाते हैं। हमें कभी भी ये चीज़ नहीं करना चाहिए किसी को जो हुआ बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, बस ये कि अब उन vir das को अपनी एक्सप्लेनेशन देनी चाहिए, उनको क्लेरिफाई करना चाहिए, उनको सॉरी जो भी अपोलोजाइज करना चाहिए।
हम्म। हाँ कि हाँ।
बाकी ना कभी भी इतना मत करो कि इंसान को आप उतना हेटेड मत दो, इतना बुरा मत फील करो, क्योंकि end of the day human being है हर एक चीज़।
बहुत ज़्यादा हाँ। ठीक है मतलब ऑब्वियसली देखो ये एक गलती थी गलती थी लेकिन बहुत बड़ी बड़ी गलतियां भी हुई हैं तो थोड़ा सा ये हाँ।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन बस बुली उस तरीके से मत करो कि एक इंसान अपने आप से नजर ना मिला पाए कभी भी।
हम्म
वो ये गलत और सही में फ़र्क होता है, वही चीज़ उनको गलत गलत चीज़ है उतना रखो कि उन गलत चीज़ उनको बताया जाए और वो फिर उस चीज़ के बारे में क्लेरिफिकेशन दे, है ना।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
कई लोग मतलब वो कर लेते हैं, पुतले फूकते हैं, वो चीज़ करते हैं, नहीं जो चीज़ है जैसे स्कूल
नहीं वो चीज़ गलत है वो गलत है क्योंकि उससे भी कहीं ना कहीं किसकी रेपुटेशन ही जा रही है कंट्री की।
हमें सिखाया गया है कि गलत है तो गलत है, सही है तो सही, तो गलत है तो गलत पे बात होनी चाहिए, उतना होना चाहिए। किसी को मतलब ओवर द उस पर जाके मतलब उसको इमेज वैसे मत करो कि वो लाइफ लॉन्ग ही वो शर्मिंदा रहे, मतलब।
क्योंकि पता है क्या अभी भी नो डाउट india ने अपनी इमेज बहुत वो करी है लेकिन अभी भी वो बात सही थी अगर तू बाहर बात करेगा ना फॉरेन में तो अभी भी ये है कि अच्छा वो जैसे हमारे एक नोन है मतलब जानता है तुम्हें जिनकी बात करूँ ठीक है उनसे पूछा जाता है अरे तुम्हारे मतलब तुम वहाँ से हो ना तुम्हारे फादर जो है वो किसान है तुम अभी भी वहाँ पे खेती करते हो मतलब इस तरह से लिया जाता है वहाँ पे कि मतलब समझ रहा है कि किसान की वो है ये क्या है।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, और बल्कि उनको ये समझना चाहिए हर एक चीज़ एक प्रोफेशन है यार, चाहे किसान हो, चाहे आप सोल्जर हो, चाहे आप बिजनेसमैन हो, चाहे आप एक लेबर हो, सबका एक अपना काम होता है, हर चीज़ है।
हाँ। हम्म
तो सबकी इमेज भाई इमेज पॉजिटिव होनी चाहिए हमेशा, और प्लस गवर्नमेंट भी बहुत कुछ काम कर रही है इन चीज़ में, हर चीज़ को करना चाहिए।
हम्म
प्लस एज ए नेशन हम टुगेदर ही काम करते हैं इसके पीछे, और जब एजुकेशन होगी और मेंटली लोग समझेंगे ना चीज़ों को तब होगा।
हाँ। क्योंकि वो उसने बहुत सही पॉइंट बोला कि वहाँ का कोई भी बंदा आके वो कॉमेडी करेगा ना वो शोज को लेके करेगा वो इन चीज़ों को नहीं करेगा कि भाई मेरे यहाँ तो ये होता है मेरे यहाँ तो इंटरनल ये ये चीज़ें होती हैं।
हम्म, हम्म, हाँ। हाँ। हाँ, वो वो चीज़ थोड़ा सा था, तो बस वही चीज़ है। बाकी प्रशांत भाई ने बहुत सही तरीके से न्यूज़ को समझाया जो भी था।
हम्म
तो आप लोगों का क्या कहना है comment करके जरूर बताना।
प्रियंका वाली न्यूज़ बहुत शॉकिंग थी मतलब उससे जो बोला गया मैंने वो पहली बार सुना है।
हाँ, हम्म, मिलते हैं आपसे एक और वीडियो के साथ। Bye bye, take care.
Take care.